तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर आप सभी जनों को बताने वाला हूं अपने चैनल को एकदम आसान तरीके से ग्रो करना, साथ ही साथ में अपने चैनल के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा subscriber को गेन करने की एक ऐसी आसान तरकीब जिसकी मदद से आप लोग अपने चैनल के ऊपर ढेर सारे व्यूज़ ले सकते हो, साथ ही साथ में अपने चैनल के ऊपर subscriber को भी इंक्रीज़ कर सकते हो। तो चलो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना रहेगा, तो दोस्तों मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल बताता हूँ। जब भी आप लोग अपने चैनल की वीडियो को शूट करते हो, क्रिएट करते हो, तब आप सभी जनों को एक काम करना है। जैसे कि यहाँ पर ये वाली वीडियो है, इस वीडियो को मैं अपने चैनल के ऊपर अपलोड करने वाला हूं। तो आप सभी जनों को क्या करना है, वीडियो बना ली, उसको फाइल पूरी तरीके से एडिटिंग करके पूरी तरीके से कंप्लीट कर दी। अब आप लोगों को क्या करना है, उस फाइल को जैसे कि पूरी तरीके से वीडियो बन करके तैयार है, अब सीधा मेरे को इसको अपलोड करना है। तो अपलोड करने से पहले आप लोगों को एक काम करना रहेगा, वो काम ये कि आपकी जो फाइल है उसको आप सभी जनों को प्रोजेक्ट नेम देना रहेगा। तो चलो मैं आपको बताता हूँ प्रोजेक्ट नेम कैसे देते हैं। आपको फाइल के ऑप्शन के ऊपर जाना है, यहाँ पर वी I D लिखा हुआ है, तो इसका कोई नाम नहीं है, प्रोजेक्टर ने इसको ऑलरेडी कुछ नाम दे रखा है, तो आप लोगों को अपनी फाइल का नाम देना है। यूट्यूब पर अपलोड करने से पहले आप लोगों को ये काम करना रहेगा। तो जैसे कि आप लोग वीडियो बना रहे हो subscriber kaise badhaye, या फिर आप लोग वीडियो बना रहे हो वॉच टाइम kaise badhaye, या फिर आप लोग कुछ भी बता रहे हो, तो आप लोगों को सबसे पहले उसका प्रोजेक्ट नाम दे देना है। उससे आपकी वीडियो एकदम आसानी से यहाँ पर जो ग्रो कर पाएगी, साथ ही साथ में यूट्यूब को भी समझ में आ पाएगी। तो चलो मैं यहाँ पर सबसे पहले प्रोजेक्ट का नाम दे देता हूँ subscriber तो कैसे बढ़ाते हैं, तो मैंने यहाँ पर सर्च करके इसको मैंने ओके कर दिया। अब इसके बाद में आप लोगों को इस वीडियो को जो है अपलोड करना है। आप लोग में से काफ़ी सारे बंदे क्या करते हैं, यूट्यूब के अंदर से वीडियो को अपलोड करते हैं। तो जैसे कि एग्जाम्पल के लिए मैं बताऊँ, यूट्यूब के अंदर से हम वीडियो को अपलोड यहाँ पर कर रहे हैं, तो हमारा जो प्रोजेक्ट नेम तो रहते हैं, साथ ही साथ में हमारे को यहाँ पर बहुत कम फाइलें देखने को मिलती है। जैसे कि आप लोगों को यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ क्या देखने को मिलेगा, टाइटल देखने को मिलेगा, साथ ही साथ में डिस्क्रिप्शन देखने को मिलेगा। कुछ और ढेर सारे ऑप्शंस भी होते हैं वो आप सभी जनों को देखने को नहीं मिलेंगे। तो चलो मैं आप लोगों को उन ऑप्शंस के बारे में बताता हूँ। तो आप लोग सिंपल से यहाँ से वीडियो अपलोड करते हो तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, आप लोग अपलोड करो। लेकिन मैं आप सभी जनों को बता दूं, अपलोड करने के बाद में यहाँ पर जो टाइटल वगैरह जो पूछे जाते हैं, इनके अंदर कुछ कुछ ऑप्शन आपको नहीं मिलते हैं। जैसे कि देखो यहाँ पर सिर्फ टाइटल डाल लिया, उसके बाद में ऑडियंस और दो तीन ऑप्शन ही मिल रहे हैं। तो आप लोग सिर्फ यहाँ से वीडियो को एडिट करके डायरेक्ट अपलोड मत करो, आप लोग यहाँ से सिर्फ अपलोड का ऑप्शन ही करो। उसके बाद में जो सारा का सारा काम है वो आप लोगों को अपने वाई टी स्टूडियो के अंदर से करना है। तो मैं आप लोगों को बताता हूँ वाई टी स्टूडियो के अंदर आप लोगों को क्या करना है। यहाँ पर आप लोगों को मिल जाते हैं ढेर सारे ऑप्शन। तो इस वीडियो के ऑप्शन पर मैं क्लिक कर देता हूँ और जैसे आप लोगों की वीडियो आएगी आपका टाइटल तो ऑलरेडी यहाँ पर आ ही जाएगा, और जब अपलोड होती है तब यूट्यूब को समझ में भी आ जाएगा कि ये वीडियो किस कैटेगरी की है, हमें किन लोगों तक इस वीडियो को पहुँचाना है। तो टाइटल की मदद से ऑलरेडी यहाँ पर पहुँच जाएगा। अब मेन काम जो डिस्क्रिप्शन का है वो आप लोगों को वहाँ पर थोड़ा कम देखने को मिलता है, साथ ही साथ में कुछ ऐसे ऑप्शन है वो आप लोगों को बिल्कुल नहीं देखने को मिलते हैं। एक ये ऑडियंस का, यहाँ पर आप लोगों को हमेशा से नो के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में नीचे की साइड में आपको मोर ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोगों को टेक्स्ट का ऑप्शन दिखता है, यहाँ पर आप लोगों को टेक्स्ट डालने हैं, क्योंकि यहीं से हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ मिलते हैं और आप लोग टेक्स्ट बहुत कम डालते होगे या फिर आप लोग वायरल टेक्स्ट नहीं डालते होगे। उसके बाद में नीचे की साइड में आप लोगों को कैटेगरी का ऑप्शन मिलता है। इस कैटेगरी के ऑप्शन को आप लोगों को सेलेक्ट करना है। जो कैटेगरी की आप लोगों ने वीडियो बनाई है उस कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेना यहाँ से, और वो कैटेगरी भी यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना।
उसके बाद में सिंपल सा आप लोगों को बैक आ जाना है, अपनी वीडियो को सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। Then यहीं से आप लोगों को अपनी वीडियो को भी पब्लिक करना है। तो आप लोगों के चैनल के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आएंगे, साथ ही साथ में आपका जो चैनल है ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो करेगा और आप लोगों को चैनल पर काफ़ी सारे subscriber भी देखने को मिलेंगे और आपकी वीडियो रैंक होने वाली है यूट्यूब के सर्च के अंदर। तो कुछ इस तरीके से अगर आप लोग काम करोगे तो आपके चैनल के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैफिक आएगा और आप अपने चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा बूस्ट दे पाओगे। तो चलो आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही रखते हैं। I hope video आप लोगों को पसंद आई होगी और ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना। चैनल के ऊपर पहली बार हो तो जोर से subscribe भी कर देना।